हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ आप लोग अपनी ब्लॉगर वेबसाइट का कैसे फास्ट कर सकते हैं। स्पीड बहुत ही आसान तरीका, अगर आपकी वेबसाइट की बहुत ज़्यादा लो हो रही है स्पीड तो उसकी वजह से आपकी रैंकिंग भी डाउन हो सकती है और हो सकता है गूगल आपकी वेबसाइट को बिल्कुल से ब्लॉक ही कर दे कि मतलब कि वो बिल्कुल इग्नोर करेगा आपकी पोस्ट को, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा स्लो है वो पेजेस। तो फास्ट करने का तरीका बहुत ही आसान है। आप लोगों को पहले तो अपनी वेबसाइट की स्पीड को चेक करना होगा पेज स्पीड इनसाइट चेकर पर। तो यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ, पेज स्पीड इनसाइट मैंने सर्च कर लिया। इसके बाद गाइस आप लोगों को यहाँ पर फर्स्ट नंबर पे मिल जाएगा page speed insight dot web dot develop D E V लिखा हुआ है। तो आपको इसे ओपन कर लेना है, ये गूगल का ही टूल है। अब यहाँ पर आप लोगों को अपनी वेबसाइट का यूआरएल डालना है। ये मेरे एक सब्सक्राइबर की वेबसाइट है, मैं इसका यूआरएल डाल देता हूँ। सिंपली मैं इस वेबसाइट की स्पीड को फास्ट करने वाला हूँ इस बार। तो देखिए यहाँ पर ये कोर वेब वाइटल भी फेल्ड है। तो यहाँ पर नीचे आना, बेसिकली ये फेल हो जाता है तो आपकी वेबसाइट की पोस्ट ज़्यादा रैंक नहीं करती है। आपके में देख लीजिएगा पास है या फेल, ये वेबसाइट की स्पीड पर मैटर करता है पास होगा या फेल। तो नीचे हम आके देख लेते हैं, देखिए 63 वेबसाइट की स्पीड शो कर रहा है। 63 एवरेज होती है, अच्छी स्पीड होती है 90 टू 100 और लो होती है 0 टू 40। आपकी जितनी भी है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। और यहाँ पर आप लोग कैसे फिक्स कर सकते हैं इसे, इसे फास्ट करना है तो ये तरीका मैं आपको बताता हूँ। नीचे आना है आप लोगों को, नीचे आने के बाद देखिए यहाँ पर कितने सारी अपॉर्चुनिटीज़ पर लिखा होगा, यहाँ पर इशूज़, ये सारे इशूज़ हैं। तो बारी बारी से मैं सबको फिक्स करने वाला हूँ। आपके में जो एक्स्ट्रा आ रहा हो वो आप लोगों को ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। अभी हम लोग यहाँ पर रिड्यूस अनयूज्ड जावास्क्रिप्ट ये लिखा हुआ है, इसे सबसे पहले हम लोग रिमूव करेंगे। तो आप लोग को आ जाना अपने ब्लॉगर के डैशबोर्ड पर। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं अपने ब्लॉगर के डैशबोर्ड पर। अब आप लोगों को लेफ्ट हैंड साइड पर यहाँ पर आना है नीचे। नीचे आने के बाद आपको आ जाना है थीम पर। थीम पर आने के बाद आपको थ्री यहाँ पर ये बना हुआ है एक एरो नीचे साइड को, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगों को क्लिक कर देना है बैकअप पर। बैकअप आप एक बार डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा क्योंकि ये काफ़ी नेसेसरी होता है। अगर आपको में कोई प्रॉब्लम आता है तो आप लोग बैकअप रिस्टोर कर सकते हैं। बैकअप हमने डाउनलोड कर लिया, आपको डाउनलोड्स पर मिल जाएगा ये। इतना कर लेने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पर इस एरो पर क्लिक करना है और एडिट एच टी एम एल पर आ जाना है। अगर आप लोगों को थोड़ा बहुत कोडिंग की नॉलेज है तो आप काफ़ी आसानी से ये कर लेंगे, नहीं तो मैं आपको बता रहा हूँ आप इसे ही फॉलो कर लीजिए, काफ़ी आसान हो जाएगा आपके लिए ये करने के लिए। तो यहाँ पर आप लोग को आ जाना पेज स्पीड इनसाइट पर, यहाँ पर रिड्यूस अनयूज्ड जावास्क्रिप्ट लिखा हुआ है, आपके में भी लिखा हुआ है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर कुछ जावास्क्रिप्ट लिखी हुई है जो अनयूज्ड है यहाँ पर बहुत टाइम से, तो इन्हें आपको रिड्यूस करना होगा। तो यहाँ पर देखिए इसमें लिखा हुआ है एड्स, तो यानी कि ये कोई एडसेंस की जावास्क्रिप्ट है, इसे आप रिमूव मत कीजिए। और यहाँ पर जैसे लिखा, लिखा हुआ है इस वाली में, मैं इस वाली में बता रहा हूँ एड्स बाय गूगल लिखा हुआ है बीच में, तो आप लोगों को इसे भी रिमूव नहीं करना है। अगर आपका अप्रूवल होगा तो आपको ज़रूर ये शो कर रहा होगा, तो आप लोग इन्हें रिमूव मत कीजिए। जैसे मैं आप लोगों को ये वाली को रिमूव करके दिखाता हूँ, ये स्लैश जी टैग बना हुआ है, ये लिखा हुआ है, इसे मैं रिमूव आपको करके दिखाता हूँ। आप लोगों को सिंपली जो लिखा हुआ है वो आप लोगों को यहाँ पर टाइप कर देना है। मैं लिख दूँ स्लैश जी टैग, बस इतना ही लिख के हम एंटर कर देते हैं। तो देखिए आप लोगों को यहाँ पर ये दिख रहा है, लिखा हुआ है slash G tag slash J S, जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है। तो आप लोग यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ये बिल्कुल वही है। तो यहाँ पर आप लोगों को थोड़ा सा अंतर मिल सकता है कि हो सकता है आप लोगों को थोड़ा बहुत चेंजेस मिले, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्ट मुझे यही मिल चुका है। तो आप लोगों को सिंपली इसे यहाँ पर मिल गया है मुझे, ये है वो।
तो आप लोगों को सिंपली इसे सिलेक्ट करना है पूरी लाइन को, ये स्क्रिप्ट तक है। देखिए यहाँ पर स्क्रिप्ट से स्क्रिप्ट तक है। तो आप लोगों को सिंपली इसे यहाँ से होल्ड करके कट कर देना है। मैंने कट कर दिया, एक लाइन को ही रिमूव कीजिएगा, ज़्यादा मत कीजिएगा, नहीं तो आपके में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। अब देखिए आप लोगों को सिंपली सेव पर क्लिक करना है। सेव होने के बाद आप लोगों को एक बार इसे कर लेना है व्यू। तो मैं प्रीव्यू आपको दिखा देता हूँ, नहीं तो डायरेक्ट आप बैक आ जाइए, फिर उसके बाद यहाँ से व्यू कर लेते हैं। ये आ गया मैं वेबसाइट पर। तो आपको देख लेना कोई इशू तो नहीं आ रहा है, ऐसा तो नहीं है कोई मतलब इररिस्पॉन्सिव हो गई आपकी थीम या कोई भी प्रॉब्लम हो गई हो। अगर हो गई हो तो आप लोग उसे, उसे रिमूव करके बैकअप फिर से रिस्टोर कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ बैकअप कैसे रिस्टोर करते हैं। सिंपली आप लोगों को यहाँ पर थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है और रिस्टोर के बटन पर क्लिक करके अपलोड पर क्लिक करना है। अपने पीसी से जो बैकअप आपने डाउनलोड किया हुआ है उसे आप इंस्टॉल कर लीजिए दोबारा से। मैं नहीं कर रहा हूँ, मेरे में कोई भी इशू नहीं आया और ये प्रॉब्लम भी फिक्स हो गया है। देखिए यहाँ पर अब मैं दोबारा से एनालाइज करके आपको दिखाता हूँ। तो अब हम लोग आ गए हैं नीचे, यहाँ पर देखिए रिड्यूस अनयूज्ड जावास्क्रिप्ट में अब वो जावास्क्रिप्ट नहीं दिख रही है जो हम लोगों ने यहाँ से रिमूव कर दी थी। तो इतना तो हम लोगों ने कर लिया, ऐसे एक एक करके आपको सबको रिमूव करना होगा। मैं सबको तो करके नहीं आपको दिखा सकता, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। अब सेकंड नंबर पर बात करते हैं reduce initial server response time. आपके में ये भी ज़रूर आ रहा होगा, ये server response time basically hosting पर डिपेंड करता है। आप ब्लॉगर पर हैं तो यहाँ पर ये होस्टिंग का सर्वर रिस्पॉन्स टाइम ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आप blogging में सीरियस हैं, आप अर्निंग करना चाहते हैं तो आप लोगों को वर्डप्रेस पे शिफ्ट होना होगा, web hosting लेनी होगी। थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट आपको करना होगा। अभी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का डिस्काउंट मिल रहा है तो आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस वीडियो का जाइए और उस वीडियो को देखकर web hosting परचेज कर लीजिए, आप लोगों को फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का डिस्काउंट मिल जाएगा। काफ़ी आसान रहता है web hosting लेना और मैंने इंस्टॉल भी करके आपको दिखाया हुआ है, पूरा कंप्लीट प्रोसेस है और काफ़ी अच्छा web hosting है, तो आप लोग वो भी ले सकते हैं। तो ये इशू आपका फिक्स हो जाएगा। थर्ड नंबर पे प्रॉपरली साइज इमेजेस, तो आप लोगों को प्रॉपरली साइज इमेजेस के लिए कंप्रेस करना होगा बेसिकली इमेजेस को, और एलिमिनेट रेंडर blogging का अगर आपके में आ रहा है तो मैंने उसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है उसका। आप इतने इशूज़ को फिक्स कर लीजिएगा, आपकी वेबसाइट की स्पीड काफ़ी फास्ट हो जाएगी। जैसे मैं यहाँ पर डेस्कटॉप पर ये स्पीड दिखाता हूँ तो डेस्कटॉप पर 89 है, इस वेबसाइट की स्पीड काफ़ी अच्छी है, 100 हो जाएगी अगर ये सब प्रॉब्लम्स हम लोग सॉल्व कर देते हैं तो। तो आप लोगों को बेसिकली कुछ इस तरह से ये अपने पेज की स्पीड को फास्ट कर लेना है, इन टिप्स को फॉलो करना है, और अगर कोई भी इशू है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल में नया हो तो SUBSCRIBE करने के साथ साथ वाले बेल आइकन को टर्न ऑन करना मत भूलेगा।